हेलो नमस्कार, आज मैं आपको एक ऐसे ऐप के बारे में बताने जा रही हूँ जो कि आपके बच्चों के मानसिक विकास और के लिए बहुत ही ज़्यादा सहायक होने वाला है। ये ज़ीरो से छः वर्ष तक के बच्चों के लिए ये ऐप बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होने वाला है। तो इस ऐप में क्या है ये चलिए हम डिटेल में जान लेते हैं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहें। तो सबसे पहले चलिए चलते हैं, वो जान लेते हैं कि ऐप कौन सा है। उस ऐप का नाम है बाल पिटारा। चलिए हम ओपन कर लेते हैं। जैसे ही हमने ऐप ओपन किया, यहाँ पे हमारे पास डिवाइस लोकेशन एसेस का नोटिफिकेशन आया है। तो यहाँ पे हम कर देंगे वाइल यूजिंग द ऐप, इसे अलाउ कर देंगे। तो हमारा ऐप जो है खुल चुका है। इसे डाउनलोड कैसे करना है ये भी मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पे अपनी लैंग्वेज आप सिलेक्ट कर लीजिए, इंग्लिश है तो इंग्लिश। चलिए हम यहाँ पे हिंदी करके देखते हैं आज। वैसे तो इंग्लिश में हम ज़्यादा ही यूज़ टू होते हैं, पर आज हिंदी करके देख लेते हैं। जारी रखना पे क्लिक कर देंगे, ये इंटरफेस आ गया है। यहाँ पे आपके पास है परवरिश का पिटारा, बच्चों का डेटाबेस एवं मूल्यांकन और ईसीसीई संसाधन। तो यहाँ पे आप बच्चों की एंट्री करते हैं, परवरिश का पिटारा। अभी हम धीरे धीरे खोल के देखेंगे कि इसमें है क्या, पूरी जानकारी आपको देंगे। तो उससे पहले चलिए मैं आपको बता देती हूँ कि इसे प्ले स्टोर से कैसे डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर ऐप पर चले जाना होगा। प्ले स्टोर ऐप को ओपन करने के बाद आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और यहाँ से सर्च करना होगा बाल पिटारा। सर्च कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे बाल पिटारा ऐप नीचे आईसीडीएस विभाग करके आपको दिख रहा है, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। तो हमारे पास ये ऐप डाउनलोड है, इसलिए यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ से डाउनलोड करने के बाद अब चलिए हम आपको इसमें आगे बताते हैं। तो सबसे पहले हम परवरिश के पिटारा पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा, अपना जो है अकाउंट खाता बनाना होगा, अपनी आईडी बनानी होगी। यहाँ पे ऑप्शंस आ रहे हैं, पूरा नाम दर्ज करें, ईमेल दर्ज करें, मोबाइल नंबर, पासवर्ड, और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट ऑप्शन है आपके पास लॉगिन प्रकार। जब आप इस एरो वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ रहा होगा, आप माता-पिता हैं, पूर्व प्राथमिक शिक्षक हैं या फिर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं। तो ये ऐप जो है माता-पिता के लिए पूर्व प्राथमिक शिक्षक या फिर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, माता-पिता भी अपने बच्चों का घर में ये गतिविधि करा सकते हैं इस ऐप के माध्यम से जानकारी लेकर। और आंगनवाड़ी कार्यकर्ता तो अपने आंगनवाड़ी केंद्र पर कराती ही हैं वो सारी गतिविधियाँ, जिससे बच्चों में अच्छा विकास हो सके। तो यहाँ पे चलिए हम एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता। उसके बाद आंगनवाड़ी कोड डालना है यहाँ से। आपको आंगनवाड़ी कोड मिला ही होगा। इसके बाद राज्य, जिला और शहर यहाँ पे आ रहा है, आप अपना यहाँ से भर सकते हैं। अगर आप नए हैं तो यहाँ से खाता बना सकते हैं, नहीं तो फिर अगर आपका अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है तो आप नीचे यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन दिख रहा है, सबसे नीचे साइन इन, यहाँ से आप साइन इन पे क्लिक करके जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन आएंगे, माता पिता, पूर्व प्राथमिक शिक्षक या फिर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता। तो यहाँ से भी आप कुछ सिलेक्ट करके कर सकते हैं। मान लीजिए हमने माता पिता पर पहले क्लिक किया तो जो आपने लॉगिन आईडी बनाई होगी वो यहाँ पे दर्ज करेंगे, उसके बाद साइन इन पे क्लिक कर देंगे। तो हमने तो अभी आईडी बनाई नहीं है, यहाँ से बैक चलते हैं, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता पे क्लिक करते हैं। तो हमारे पास जैसे अभी आईडी नहीं है तो यहाँ पे हम खाता बनाए पे क्लिक करेंगे। चलिए यहाँ से हम अपना विवरण जो है दर्ज करके उसके बाद नीचे बनाए पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ से आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सिलेक्ट कर लेंगे, आंगनवाड़ी का कोड अपना डाल देंगे। यहाँ यहाँ पे हमने सबमिट कर दिया है। अब यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ रहा है ओटीपी दर्ज करें, तो यहाँ पे ऑटोमेटिक हमारा ओटीपी भी जिस मोबाइल नंबर जो भी हमने डाला था उस पर ओटीपी गया। उसके बाद यहाँ से आपको सत्यापित करें पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आप प्रगति देख सकते हैं, समग्र प्रगति, गतिविधियाँ हैं, कविताएं हैं, कहानियाँ हैं। तो यहाँ से पूरा दिया हुआ है। थर्टी टू सप्ताहवार प्रगति है, यानी पहले सप्ताह, दूसरे सप्ताह, तीसरे, चौथे, ऐसे ही बत्तीस सप्ताह तक हैं। तो यहाँ से आप अभी अभ्यास शुरू कर सकते हैं। नीचे हम क्लिक करते हैं अभ्यास शुरू करें पर। उसके बाद यहाँ पे बच्चों की प्रोफाइल का डाटा यहाँ पर आपके पास आएगा। पुरुष का अलग, महिला का अलग या अन्य। ये तीन से चार साल उम्र है, ये चार से पाँच साल उम्र, ये पाँच से छः साल उम्र का। यहाँ पे सारा डाटा बच्चों की प्रोफाइल आपको भरना है, यहाँ पे दिखेगा आपको।
जारी रखना पे क्लिक करेंगे जब हम विषय वस्तु की सूची, तो यहाँ पे जैसे पशु पक्षी की जानकारी आप दे सकते हैं बच्चों को, यहाँ से पेड़ पौधों के बारे में जान सकते हैं, यहाँ से मैं और मेरा परिवार, हमारे मददगार, यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शन हैं। तो प्रथम सप्ताह, दू, दूसरे सप्ताह, तीसरे और चौथे सप्ताह, यहाँ हर सप्ताह में आपको गतिविधि देखकर और वो करानी होगी, आप करवा सकते हैं। इससे बच्चों में भी इंटरेस्ट आएगा और वो अच्छा सीख पाएंगे। जैसे पक्ष पशु पक्षी की जानकारी है तो प्रथम सप्ताह में यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ पर हमारे पास कुछ गतिविधियाँ जो है वो खुल के आ जाएंगी। दिखा दूँ मैं आपको, बाल्टी डलिया में गेंद फेंक कर डालना और जानवर चिड़िया। तो यहाँ पे चलिए हम एक गतिविधि पर क्लिक करके देखते हैं। तो यहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएगी, आप बारी बारी करके एक एक वीडियो देख सकते हैं। जैसे बाल्टी या फिर डलिया में गेंद फेंक कर डालना और जानवर, चिड़िया, कीड़े मकोड़े और उनके द्वारा निकाले जाने वाली आवाज़ के बारे में बातचीत करें। यहाँ पे वीडियो में क्या है मैं आपको थोड़ा सा प्ले करके दिखा देती हूँ।
आज हम लोग बाल्टी या डलिया में गेंद को फेंक कर डालने की गतिविधि करेंगे। इस गतिविधि के लिए हमें एक बाल्टी या डलिया और एक गेंद की आवश्यकता होगी।
तो यहाँ से आपको खेल कैसे, ये खेल कौन सा है और कैसे खेलना है इसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। तो ये आप बच्चों के साथ बैठ के खिला सकती हैं। उसके बाद यहाँ देखने के बाद वीडियो आपको पूर्ण चिन्हित करें पर क्लिक कर दें है। उसके बाद आपको ये आप ये वीडियो आपको कैसी लगी उसके बाद यहाँ से आपको रिव्यू देना है। और यहाँ पे एक ऑप्शन नीचे और आता है, क्या आप अन्य माता पिता को सलाह देंगे? तो यहाँ पे पैकेज कितना मददगार है तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बहुत मददगार। हाँ, हम अन्य माता पिता को सलाह देना चाहेंगे तो यहाँ पे प्रस्तुत करना पे क्लिक कर देंगे। तो ये हमारा टास्क जो है पूरा हो चुका है। मैं आपको दिखा दूँ, ये गतिविधि जो है ये बच्चों के लिए तो गतिविधि है, पर आपके लिए एक टास्क है कि आप इस एक एक पे क्लिक करें और उस वीडियो को देखें। इससे आपको भी जानकारी मिलेगी और आप अन्य लोगों को भी सलाह दे सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि हमने वो वीडियो देखा तो यहाँ पे हमारे पास पूरा हुआ का ऑप्शन आ रहा है, मतलब ये हमारी गतिविधि पूरी हो चुकी है। ऐसे करके आप बाकियों को भी देख सकते हैं, यहाँ पे कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। उसके बाद दूसरे पे है कविता, कविता पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे घोड़ा आया घोड़ा आया कविता है, इसको भी क्लिक करके देखेंगे हम। तो यहाँ पे भी एक वीडियो है, अगर आप वीडियो देख लिए तो उसके बाद पूर्ण चिन्हित करें पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपका ये टास्क भी पूरा हो जाएगा। तो हर सप्ताह में आपको ये टास्क करना है। उसके बाद कहानियों का भी एक कॉलम है, कहानी आपके पास है यहाँ पे रंगीला भालू।
तो ऐसे ही आप बारी बारी करके सारी वीडियो देख सकते हैं। ये हर सप्ताह का अलग अलग है। जैसे कि ये आपका पहले सप्ताह में था, वैसे ये पूरा होने के बाद आपको दूसरा सप्ताह क्लिक करना है, उसमें कुछ अलग मिलेगा आपको। मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार दूसरे सप्ताह पे। ये देखिए, ये सब लॉक्ड आ रहा है क्योंकि पहले आपको पहले सप्ताह की गतिविधियाँ पूरा कराना होगा। जब आप उसे एक एक करके पूरा करा लेंगे, उसके बाद दूसरे सप्ताह पे आपको ये अपने आप अनलॉक हो जाएगा। तो यहाँ से बैक चलते हैं। अब जैसे हमने पशु पक्षी की जानकारी दे दी, उसके बाद पेड़ पौधे, मैं और मेरा परिवार, हमारे मददगार, तो छोटे बच्चों के लिए ये सारी जानकारियाँ बहुत ही ज़्यादा मायने रखती हैं और देनी भी चाहिए ऐसी जानकारी है। तो यहाँ से आपको मिल जाएगी विषय वस्तु सूची। उसके बाद यहाँ से हम बैक चलते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि यहाँ बच्चों की प्रोफाइल वाला जब ऑप्शन आता है तो यहाँ पे उम्र तीन से चार साल तक के बच्चों में कितने बच्चे शामिल हुए वो आप यहाँ पे संख्या डाल सकते हैं। तो यहाँ पे संख्या ही डालना है, उसके बाद जारी रखना है, आगे करना है। उसके बाद आपके पास ये सारी गतिविधियाँ आएंगी, तो आपको एक एक करके ये वीडियो देखना है। ठीक है, आपको आशा करती हूँ ये समझ में आ गया होगा। तो यहाँ से हम बैक चलते हैं। तो देखिए, हमने एक गतिविधि जो है एक वीडियो देखी थी, कंप्लीट की थी, तो यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट बढ़ गया है। तो ऐसे ही जब आप सारी गतिविधियाँ लगभग पूरी कर लेंगे तो आपका ये पूरा बढ़ जाएगा। उसके बाद आप यहाँ से अपनी आईडी को लॉग आउट कर सकते हैं या फिर आप किसी और को शेयर भी कर सकते हैं। ऊपर आपके पास ऑप्शन आ रहा होगा शेयर करने का, शेयर भी कर सकते हैं इस ऐप को। और यहाँ पे आपको अपनी प्रोफाइल जो है दिख रही होगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अन्य माता-पिता तक, अन्य आंगनवाड़ी बहनों तक, ताकि उनको भी एक आइडिया लग सके कि वो ये ऐप जो है अपने फ़ोन में ज़रूर डाउनलोड कर सकती हैं और उनको भी एक आइडिया लग जाएगा कि कैसे बच्चों को आखिर खेल करवाएं, अपने केंद्र पर गतिविधियां कैसे करवाएं। तो ये ऐप तो मुझे बहुत ही ज़्यादा मतलब मददगार लगा।